भर्म मैं मन डालो पर हम बोलनी पार में चलो आप लोगों को भी मिलेगा आप लोगों को खड़े हैं उस पंडाल में भी आएगा माइब तब तक माइब बिष्कष्ट。 पहुंच जाओ, वो जो खड़े हुए हैं उनको दे देना, हाथ खड़ा किया, टी-शर्ट बागे, हाँ बटिया, बोलो, चरणी सपस गुरूजी, हुश रहो बटिया, सिताराम गुरूजी, हम जब भी मंडे के देन, सेबलिंग पर जल चड़ाने जाते हैं, तो खड़े होक सोनम लोदी, अच्छा कहां से हो आप, इंदोर से, इंदोर से ही, देखो, जैसी परिस्तिती हो, बैसी परिस्तिती में पूजा अर्चन बंदन कर लेना चाहिए, अब रही जलाभी सेख की बात, सिवजी का जलाभी सेख, वैसे तो प्रतेक पूजा बैठ करके ही की जाती है जलाभी सेख भी बैठ करके ही करना चाहिए, पर भीड जाता है, बिवस्ता नहीं है, तो जैसे में अपना मन संतुष्ट हो जाए, और संकर जी सपर जाए, बैसा कर लेना चाहिए, अगर हम कह दें कर नहीं, बैठ करके ही जलाभी सेख करना है, कौनों मंदर में लड़ाई ठंजा है तुम आई, इसलिए दोनों मत हमने आपको दे दी हैं, अब माई का, यहाँ पर इस तरह अपने, हाँ जी, यह जो टी सेट वाली हैं, इनको माईक दिया जाए, तुम कैज करो भीया, तुम जरा आंगे आजाओ दोर के, हाँ, वो माईक चालू करो भीया, दूसरा आइ, यह जो, इस तरह पाज़ाओ, ताकि तुम कैमरा में दिखो, बेट्व, यहाँ जब तक राजकुमार, तुम माये कर लिये हो, माये माये कौन जो दादा जी है, उनको दे जररेने, जैसृरी रहन, अगी बोलो, महराजी राम राम, ऑजि राम राम बोलो, महराजी, रा भरत जी शत्रुगन जी और लक्षमन जी जो चार भाई हैं राम जी तो हरी विश्नु जी के अवतार हैं और शेश नांग जी है लक्षमन जी और भरत जी और शत्रुगन जी है ये किन के अवतार हैं इनको एक बार ताली बजाओ और बजाओ जोर से बजाओ आपका नाम क्या है जितेंद्र कोटवानी अच्छा सेस मत हम कल देंगे गुरु जी से हम भी पूछेंगे पर हमने जितना पढ़ा है जितना गुर्देओं के मुख से सुना है स्री भरजी महराज साक्षात सिव अवतार है संकर जी ही अतना प्रेम राम जी से कर सकते हैं जो भरजी ने दिखाया है तो लक्षमर जी है सेसावतार भरजी है सिव अवतार और सत्रुगन जी के बारे में हमने सुना है सत्रुगन जी कोई और नहीं ब्रह्मा जी के अंसावतार ही सत्रुगन जी अवतार है लेकिन लेकिन सास्त्र मत कौन से गरंथ में आया है इसकी चर्चा हम आपको कल बताएंगे सुक्ष मरूप से कथा के बीच में ही बोल देखे जे श्रीरा ताब बागेश्वर धांग सरकार की